आपने देखा होगा कोई भी Restaurant में या कोई भी शॉप में कभी-कभी स्टाफ जो है वो कंटिन्यू चेंज होते रहते हैं। नए मैनेजर, नए वेटर, नए सर्विस वाले, नए खाना बनाने वाले। और कोई कोई restaurants में या कोई कोई शॉप्स में आप अगर जाएंगे तो सालों से एक ही बंदा उनके लिए काम करता रहता है, सालों से एक ही स्टाफ उनके लिए काम करता रहता है। तो कभी आपने सोचा होगा कि ऐसा क्यों कि कोई होटल में या कोई दुकानों में जो कर्मचारी होते हैं वो सालों से एक ही जगह पे काम करते हैं और कोई दुकानों में या कोई restaurants में हर महीने, हर पंद्रह दिन में, हर दो महीने, तीन महीने, चार महीने में नए लोग छोड़ते जाते हैं। तो आज हम इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। मेरा नाम GOPAL KAMATH है और मैं एक Restaurant ओनर हूँ और फाउंडर हूँ गेट Your Restaurant का, जहाँ पे हम आपको सिखाते हैं कैसे आपका खुद का Food Business, कोई भी टाइप का Food Business होने दीजिए, वो चालू करें और कैसे आप उसे सक्सेसफुल बनाएं और अपने लिए एक Profitable Food Business ओन करके अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और अपना वेल्थ क्रिएट करें। तो एज I said, मेरा नाम GOPAL KAMATH है और आज हम बात करेंगे how to recruit staff for your restaurant, कैसे आप आज की तारीख में Restaurant के लिए स्टाफ रिक्रूट करें। तो ये जो वीडियो है ये आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट है क्योंकि स्टाफिंग ये बहुत ही बहुत ही क्रुशल पॉइंट है कोई भी Restaurant का, क्योंकि आप एज एन ओनर अकेले सब चीज़ खुद तो नहीं कर सकते। ज़्यादा से ज़्यादा आप कैश काउंटर हैंडल कर लेंगे या फिर आप आ, आ, कोई चीज़ कर लेंगे, सर्विस कर लेंगे, या फिर एक टाइम पे अगर आपको खाना बनाना आता है तो आप खाना बना लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि सब चीज़ आप खुद करें, बिकॉज आई मीन आप कोई सुपरमैन तो है नहीं, ना ही मैं कोई सुपरमैन हूँ। तो आपको एक टीम के ऊपर रिलाई करना पड़ता है और टीम के ऊपर रिलाई करने के टाइम पे फिर जो ह्यूमन टच आता है तभी ह्यूमन मैनेजमेंट आता है, पीपल मैनेजमेंट आता है। और पीपल मैनेजमेंट में हर एक का नेचर अलग होता है। कोई आ, सादा स्वभाव का होता है, कोई गुस्सेला होता है, कोई चालाक होता है, कोई भोला होता है और गधा होता है। <laughs> तो अलग-अलग टाइप के, अलग-अलग टाइप के आ, आ, ये होते हैं। अच्छा, बाय द वे, इससे पहले कि मैं भूल जाऊं, अगर आप नए हैं इस चैनल पे और इस वीडियो पे, और अगर आपको खुद का Restaurant आज नहीं तो कल कभी भी चालू करना है, या अगर आप खुद का Restaurant ओन कर रहे हैं और आपको उसको ऑप्टिमाइज़ करना है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ानी है, तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और आपके फ्रेंड्स के साथ में, अगर कोई फ्रेंड्स आप पहचानते हैं तो उनके साथ में शेयर कीजिए, क्योंकि ये एकमात्र चैनल है जिसमें आपको एक Restaurant ओनर उसका एडवाइस देते हुए और आपके साथ में इंटरेक्ट करते हुए दिखाई देगा। और अगर आपके पास कोई कमेंट्स है या अगर आपके पास कोई सवाल है जो आपको मन में बहुत ही आ, आ, बोलते हैं ना खटक रहा है रिगार्डिंग द Food Business, तो आप कमेंट सेक्शन में जाके आपका सवाल ज़रूर पूछिए। मेरे ज़्यादातर वीडियोस का टॉपिक मेरे कमेंट्स के ऊपर से ही आता है और कमेंट्स में जो क्वेश्चंस पूछते हैं उसके ऊपर ही मैं, क्योंकि वही सवाल है जो आपके दिमाग में है। मैं चाहिए तो आपको दुनिया भर का ज्ञान दे सकता हूँ, आप गूगल पे जाके कहीं पे भी ज्ञान ले सकते हैं, बट जो मेन टॉपिक है वो आपके दिल में जो आपका क्वेश्चंस है उसी से आता है। हाँ, तो चलते हैं आज के आ, हमारे टॉपिक पे, how to recruit staff for your restaurant. So अगर मैं आपको सिंपल तीन चार चीज़ें बताऊं जिससे आप फास्ट स्टाफ रिक्रूट कर सकते हैं, तो पहला है इंटरनल रेफरल। तो ये इंटरनल रेफरल मतलब जो एग्जिस्टिंग आपका स्टाफ है, ये खास करके जिनका खुद का Restaurant है उसके लिए होता है। जो एग्जिस्टिंग आपका स्टाफ है और अगर उनको आपने अच्छी तरह से रखा है, उनको अपने सैलरी टाइम पे दिया है, अगर आ, वो बहुत हैप्पी है आपके Restaurant में काम करके, तो वो ही खुद उनको बोलेंगे तो जाके आप गांव से या उनके पहचान से आपके लिए लोग लेके आएंगे। और ये सबसे ज़्यादा स्टाफिंग का इजी वे है। स्टाफ को खुश रखो, स्टाफ खुद आपके लिए दूसरे लोग लेके आएंगे, क्योंकि उनको अच्छा लगता है कि उनके जो रिश्तेदार है या फिर उनके फ्रेंड्स है या उनके फैमिली में से कोई किसी को स्टेडी जॉब मिले, और स्टेडी जॉब और अच्छी अच्छा ट्रीटमेंट अगर देंगे तो डेफिनेटली वो आपके पास रहेंगे। ये चीज़ नए लोगों के, नए Restaurant ओनर्स के लिए नहीं लागू होती, क्योंकि नए Restaurant ओनर्स के पास रेस्टोरेंटर्स स्टाफिंग स्टाफ होते ही नहीं है, तो वो रेफरल करेंगे किस तरह से। सो सेकेंड पॉइंट है, ये खास करके नए Restaurant ओनर्स जो चालू करते हैं उनके लिए भी है, और अगर आपके पास इंटरनल रेफरल नहीं है तो भी ये आपके लिए है। फ्री में अगर आपको रिक्रूट करना है तो आप बहुत सारे फेसबुक पे आप जाएंगे तो जॉब के ग्रुप्स है, नेटवर्क्स है, व्हाट्सएप ग्रुप्स है और पोर्टल्स है अलग-अलग, जहाँ पे आप फ्री में आपकी वैकेंसी को पोस्ट कर सकते हैं अलॉन्ग विथ योर नेम और आपका जो Restaurant का नाम है और जॉब प्रोफाइल है। मान लीजिए आप कोई कुक को हायर करना चाहते हैं तो आप cook cook vacancy for a cook और ये नंबर पे कॉल करें, ये ये Restaurant में ये ये एरिया में है, और आपका सैलरी भी आप उनको बता सकते हैं, दस हज़ार पंद्रह हज़ार जो भी आप सैलरी दे रहे हैं। तो इंटरेस्टेड पार्टी जो है, ये इंटरेस्टेड लोग हैं जिनको खुद जॉब चाहिए और जो ऑनलाइन एक्टिवली सर्च करते हैं, वो आपको कांटेक्ट कर सकते हैं और उन, उनके साथ में कांटेक्ट करने के बाद आप उनको बुला के आगे आपका ये कर सकते हैं। तो उसके बाद पेड, अगर मान लीजिए वो फ्री फेसबुक ग्रुप, ग्रुप से या नेटवर्किंग से आपका काम नहीं हो रहा है, तो आप जॉब पोर्टल्स पे जाके कर सकते हैं। नौकरी डॉट कॉम है, और बहुत सारे वेबसाइट्स है, अपना डॉट कॉम है, इंडीड डॉट कॉम है, वर्क इंडिया डॉट कॉम है, बहुत सारे आज की तारीख में है जो आपको हज़ार दो हज़ार रुपये लेके आपका ऐड पोस्ट करेंगे और आपके लिए रेलेवेंट कैंडिडेट्स लेके आएंगे। उसके बाद चौथा है हायरिंग एजेंसीज। बहुत बार क्या होता है कि अक्खा पूरा होटल खोलना होता है और आपको कम से कम बीस तीस चालीस लोग चाहिए, तो इन that case आप हायरिंग स्टाफ एजेंसीज को हायर कर सकते हैं। सिर्फ एक ध्यान रखिएगा, हायर करने के टाइम पे जब भी आप स्टाफ एजेंसी को हायर करेंगे तो उनके प्रीवियस क्लाइंट्स के साथ में एक बार बात करके उनका फीडबैक ले लीजिएगा, क्योंकि हायरिंग एजेंसीज बहुत सारे आजकल मार्केट में आ गए हैं जो बहुत ही फंसाने का काम करते हैं, फ्रॉड काम करते हैं। वो एक बार आपको स्टाफ दे देंगे, दो चार महीने में फिर आपका स्टाफ निकाल के दूसरे होटल में दे देंगे, ऐसा भी होता है। बट अच्छे हायरिंग एजेंसीज भी है, अगर आप तो उसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप हायरिंग एजेंसी से बात करो तो उनको ही पूछो कि आपके तीन मुझे अच्छे क्लाइंट दे दो जिनसे मैं आपके बारे में बात करना चाहता हूँ। अगर कोई हायरिंग एजेंसी तीन क्लाइंट आपको नहीं दे सकता, इसका मतलब वो हायरिंग एजेंसी में कोई दम नहीं, ठीक है। तो उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो अभी हम second half of our video में आते हैं, जिसमें आपको सवाल, अब मान लीजिए खास करके आप Restaurant चला रहे हैं, मान लीजिए छः महीने से एक साल से, और बार बार आपका स्टाफ छोड़ के जा रहा है, तभी आपको ये सवाल खुद को पूछना है कि why do you need recruiting often. क्यों? देखिए, कोई भी स्टाफ जब भी आपका Restaurant में आके आपके साथ में काम करता है तो वो हज़ारों किलोमीटर अपना घर बार छोड़ के आपके पास आके काम करता है। तो अगर वो वो होटल छोड़ के जा रहा है, वो दूसरी जगह जा रहा है, तो उसके पीछे बहुत सारे सवाल है। एक तो आप उनको टाइम पे सैलरी नहीं दे रहे, दूसरा तो आप उनको कम सैलरी दे रहे, तीसरा तो आप उनसे काम ज़्यादा करके ले रहे हैं, चौथा आप उनका रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, या फिर वो स्टाफ में ही कुछ तो प्रॉब्लम है, या स्टाफ को शायद उसके खर्चे ज़्यादा है, उसको ज़्यादा पगार चाहिए, ऐसा भी होता है कभी कभी। Not necessary हर बार ओनर में ही प्रॉब्लम होता है, बहुत बार स्टाफ में भी प्रॉब्लम होता है। बट ये जो प्रमाण है आपका, जो स्टाफ टर्नओवर, जो स्टाफ छोड़ने का प्रमाण है, इसको जितना हो सके उतना कम करना चाहिए। और उसके लिए थोड़े से आपको आइडियाज़ मैं देना चाहूँगा जिससे आपको स्टाफ एट्रिशन या स्टाफ टर्नओवर जो हम लोग बोलते हैं हमारी इंडस्ट्री में, उसको कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जब भी आप कोई स्टाफ को लेंगे तो उसका जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी डिफाइन कीजिए। बहुत बार क्या होता है, स्टाफ को खुद को पता नहीं होता है उसको क्या करना है, और आप उसको रैंडमली इधर उधर काम देते रहते हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल वो कंफ्यूज हो जाता है और उससे उसके दिमाग में ऐसा आता है कि मेरे से ज़्यादा काम करके लिया जा रहा है। तो आप उसका जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी हैंडल कीजिए कि भाई तू ये इधर, ये टाइम पे इधर आएगा तो ये करेगा। मान लीजिए एक वेटर आ रहा है या सर्विस वाला है, तो उसको बोलने का सुबह आप पूरा टेबल क्लीन करेंगे, झाड़ू लगाएंगे, पोछा लगाएंगे, जो भी आपका काम है क्लीन करेंगे, टेबल सेट करेंगे, उसके बाद ड्यूटी चालू होगा तो भी आप सर्विस करेंगे और ये करेंगे। तो उसका जब भी एक एक ब्रैकेट के अंदर उसका जॉब जॉब ड्यूटीज और उसका रोल अगर डिफाइंड होगा, अगर उसको मालूम होगा तो वो क्लैरिटी मिलेगी उसको और वो फिर शांत हो जाएगा। आज आपने उसको सर्विस दे दिया, कल आप बोलेंगे मोरी पे खड़ा हो, डिश वॉशिंग पे खड़ा हो जाओ, परसों बोलेंगे कटिंग करो, चौथे दिन बोलेंगे परचेसिंग करके लेके आओ, तो वो कंफ्यूज हो जाएगा और कंफ्यूज माइंड कभी भी एक जगह से भाग जाता है, कभी भी ध्यान में रखिए। तो जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफाइन कीजिए और हमेशा ये चीज में, ये सबसे बड़ी चीज है जिसके वजह से स्टाफ छोड़ के जाता है, कभी भी अपने स्टाफ को एक दिन, कोई भी एक दिन डिसाइड कीजिए और वो दिन पे ही पगार दीजिए या सैलरी दीजिए। इसका बहुत बहुत बड़ा कारण है। मैं आपको जैसे कि अभी बता रहा था कि बहुत बार स्टाफ जो है वो हज़ारों किलोमीटर लंबा आपका घर छोड़ के आपके इधर आके काम कर रहा होता है। उसका घर जहाँ पे उसके बच्चे हैं, उसकी माँ है, उसकी बीवी है, उसके पिताजी है, उनको वो लोग पूरे इनकी जॉब के पैसे के ऊपर डिपेंड होते हैं। वहाँ अगर मान लीजिए आपने दो दिन यहाँ पे लेट सैलरी दिया तो उनके यहाँ का राशन खत्म हो गया है और दो दिन वो राशन वो लोग नहीं ला पाएंगे। ये बहुत बहुत इमोशनल और सेंसिटिव इशू है। इसके लिए आप आपका जो रोलिंग है या आपका जो डे टू डे एक्टिविटीज़ के लिए पैसा लग रहा है उसको आप स्टाफ के सैलरी के साथ में ना जोड़े, ना ही आप स्टाफ का सैलरी जो है वो आपका वर्किंग कैपिटल में यूज़ करें। हमेशा याद रखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आप जब भी Restaurant चालू करेंगे तो आपको पाँच छः महीना, ये मैं हमेशा मेरे कोचिंग प्रोग्राम में सिखाता हूँ। बाय द वे मेरे कोचिंग प्रोग्राम के बारे में मैं एंड ऑफ द वीडियो में बताऊंगा कि आपने दो चार महीना छः महीने का मंथली फिक्स कॉस्ट का तो वर्किंग कैपिटल रखना ही है। तो ऐसा नहीं हो कि आपने वर्किंग कैपिटल रखा नहीं और आपके आपका सेल के ऊपर आप सैलरी, सेल और सैलरी के ऊपर आप पूरा चला रहे हो और फिर स्टाफ को बोलो यार पंद्रह दिन में देता हूँ, बीस दिन में देता हूँ, तो स्टाफ करेगा तो क्या करेगा? ये ये बात आपने सोचनी बहुत ज़रूरी है। और इस चीज़ पे आप, आपके दिल में कुछ अगर ख्याल आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि वेदर इट इज़ राइट और रॉन्ग कि आप आपके स्टाफ को टाइम पे एवरी टाइम कोई भी डेट दीजिए, आप एक तारीख दीजिए, पाँच तारीख दीजिए, दस तारीख दीजिए, बट हर महीने में वही तारीख फिक्स रखिए। एक दिन, एक महीने में पाँच तारीख को दिया, दूसरे महीने में पंद्रह तारीख को दिया, तीसरे महीने में तीस तारीख को दिया, तो वो बेचारा स्टाफ करेगा क्या? वो आपके भरोसे पे है, वो आउट ऑफ, उसको कोई लेना देना नहीं है कि आपका Restaurant अच्छा चल रहा है बुरा चल रहा है। He is getting paid for his time. वो आप उसको उसके वक्त का पैसा दे रहे हो। Restaurant अच्छा चल रहा है बुरा चल रहा है वो ओनर को प्रॉफिट या लॉस में होता है, उसको तो आप प्रॉफिट नहीं शेयर करने वाले हो। तो हमेशा सैलरी जो है वो टाइम पे दी, दिया कीजिए। और ये मेरा सुपरहिट फार्मूला है, अट्रैक्ट, केयर एंड एम्पावर। मतलब हमेशा अच्छे कस्ट-, अच्छे स्टाफ को आपकी तरफ अट्रैक्ट कीजिए, उनका ख्याल रखिए, उनका अगर उनको स्टाफ रूम दिया है तो स्टाफ रूम क्लीन है कि नहीं, पंखा चल रहा है कि नहीं, पानी है कि नहीं नहाने के लिए, पीने के लिए पानी है कि नहीं। देखिए स्टाफ, स्टाफ भी इंसान है, ऐसा नहीं है कि किसी को लेके आए आप, वो मशीन नहीं है, वो भी एक इंसान है, उसके भी, उसको भी नींद आ, तो उसकी बॉडी भी थकती है, उसको नींद आती है। तो वो सब चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और एम्पावर कीजिए। कोई भी डिसीजन लेने के लिए उसको डिसीजन, हर डिसीजन आपके पास मत रखिए, छोटे-छोटे डिसीजन उसके पास रखिए, तो उसको भी फील होएगा कि यार मेरी भी कुछ मेरे, मेरा भी कुछ लेवल है इस होटल में। तो ये जो एम्पावरिंग है और जो केयरिंग है ओनर का, तो इससे स्टाफ को अपनापन लगता है और वो कभी आपको छोड़ के नहीं जाता है। उसके बाद जब भी आपका, मान लीजिए आपको स्टाफिंग में बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपने आपका जो ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उसको रेगुलर और सीजनल में स्प्लिट करना है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मेरा रिसोर्ट है, मेरा रिसोर्ट का नाम कामत रेसिडेंसी है और वहाँ पे मेरे पास फोर्टी रूम्स है, चालीस रूम्स है और वीकेंड रिसोर्ट है तो वीकडेज में सेल होता नहीं है, और मतलब होता है बट काफ़ी कम होता है, वीकेंड में फुल होता है हमेशा। और बहुत बार क्या होता है कि वीकेंड में एकदम ज़्यादा लोड आता है और वीकडेज में खाली रहता है। तो इन दैट केस मुझे बहुत सारे रूम बॉयज जो है वो मेरे Restaurant, मेरे होटल में रिक्रूट करना फिजिबल भी नहीं है और उसका ज़रूरत भी नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, फ्राइडे सैटरडे संडे को दो चार लोगों को बाहर से डेली वेजेस पे हायर कर लेता हूँ ताकि वो लोग रूम बना पाए, उनको हम लोगों ने ट्रेन किया हुआ है तो वो डेली हेल्प के लिए। तो वैसे आपने भी आपके Restaurant में जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज, कोई कोई जॉब रहता है जो चीज़ आप आउटसोर्स कर सकते हो या फिर आप, आप उसको दूसरे किसी इसमें हायर कर सकते हो, दूसरा कोई पार्ट टाइम के लिए हायर किया, ये मेरा लास्ट पॉइंट है, पार्ट टाइम हायर किया या फिर स्ट्रगलर्स को हायर किया, फ्रेशर्स को हायर किया या फिर कॉलेज में जाने वालों को दो चार घंटे के लिए हायर किया, वो आपको सस्ता भी पड़ता है और आपका वो टाइम, उतना टाइम में काम भी हो जाता है। आप समझ रहे हो मेरी बात को? हमेशा हमेशा पूरे साल पूरे महीने के लिए रिक्रूट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो काम वो लिमिट तक ही है तो आप वो लिमिट तक ही हायर कर सकते हो। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिए। बट मेन इंपॉर्टेंट, स्टाफ का जितना आप केयर करेंगे, अभी मैंने जो आपको स्टार्टिंग में इस वीडियो के बोला था कि दो टाइप के होटल होते हैं, एक टाइप का होटल जिसमें कंटिन्यू स्टाफ छोड़ते रहता है, दूसरे टाइप का होटल जिसमें <clears throat> सॉरी बहुत सालों से। तो हमारे जो restaurants हैं, मेरे जो restaurants हैं वो वैसे टाइप के Restaurant है जहाँ पे तीस तीस चालीस चालीस पचास पचास साल एक बंदा काम करता है, एक स्टाफ काम करता है, क्योंकि वो उसको एक घर के जैसा है, उसको पता है कि उसको टाइम पे सैलरी मिलेगा, उसको रिस्पेक्ट मिलेगा, उसको आराम मिलेगा, उसको रहने के लिए, खाने के लिए, पीने के लिए अच्छा मिलेगा, ओनर केयर करेगा, और वो उसके लिए एक प्राइड का बात होता है, एक रुबाब का बात होता है कि मैं ये होटल के लिए काम कर रहा हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपने ऐसे ही काम करना चाहिए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर रियल में आपको ये वीडियो पसंद आया है, कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और कमेंट सेक्शन में जाके आपका आपको क्या इस चीज़ वीडियो में सीखने मिला वो ज़रूर लिखिए। और अगर आप डीपली और स्टडी करना चाहते हैं आपको कैसे खुद का होटल चालू करना है, या आपका अगर खुद का होटल है और उसको ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं, तो मैं एक कोचिंग प्रोग्राम रन करता हूं जिसका नाम है restaurant launch formula coaching program. ये वेबसाइट पे जाके www.gopalkamath.in पे जाके मेरा कोचिंग प्रोग्राम ज़रूर ज्वाइन कीजिए, देखिए और ज्वाइन कीजिए। इसमें एक step by step video course है जिसमें आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कैसे आपने खुद का Restaurant चालू करना है। प्लस हर वीक मैं मेरे कोचिंग प्रोग्राम मेंबर्स के लिए, आप अभी कम से कम अढ़ाई सौ तीन सौ कोचिंग प्रोग्राम मेंबर्स हो गए, तो उनके लिए हर वीक मैं लाइव आता हूँ ऑन ट्यूसडेज, मंगलवार को शाम को छः बजे, और मैं उनसे रूबरू बात करता हूँ और उनके प्रॉब्लम्स के ऊपर हम लोग काम करते हैं। तो अगर आप रियली आपको और डीप स्टडी करना है तो कृपया करके ये कोचिंग प्रोग्राम ज्वाइन कीजिए और मेरे वीडियोस देखते रहिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे मेरा ये वीडियो मेरे कोई मेरे फेसबुक पेज पे या इंस्टाग्राम पे देख रही है तो वो ज्वाइन कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और ऐसे ही अपने Food Business पे काम करते रहिए। अगर इवन आपने चालू नहीं किया है कुछ, आपके दिमाग में वो आइडिया है बट उसके ऊपर वर्क करते रहिए। Food Business ये पृथ्वी का मेरे हिसाब से, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ ताकि क्योंकि मेरे दो तीन होटल्स हैं, बट मैंने ये एक्सपीरियंस किया हुआ है, अनुभव किया हुआ है। Food Business ये बहुत ही पुण्य का बिजनेस है, बहुत पुण्य कमाने का बिजनेस है। इसमें पैसा तो है ही, साथ में लोगों की दुआएं भी मिलती है और एक अलग लेवल का बिजनेस है जिसमें रूबरू आप लोगों से कनेक्ट होते हैं और आपको मौका मिलता है उनका, उनकी भूख और प्यास मिटाने का, उनको सर्विस देने का और अच्छे दोस्त बनाने का, नेटवर्क बनाने का। तो I hope ये वीडियो आपको लाइक, आपको अच्छा लगा हो। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए, मेरा कोचिंग प्रोग्राम ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, take care.